हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं राकेश पवार। आज हम देखेंगे हमारी क्लास एट में हिस्ट्री का चैप्टर टू, जो कि हमारा फ्रॉम ट्रेड टू टेरिटरी। अब हम देखेंगे कि यहाँ पर जो ब्रिटिश लोग थे वो ट्रेड करने के लिए, यहाँ पर बिजनेस करने के लिए आए और उन्होंने यहीं पर अपनी टेरिटरी कैसे डेवलप्ड कर ली, ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर देखेंगे। तो हमने इसका शॉर्ट समरी बना लिया है। तो पहले पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है हमारा, Aurangzeb was the last powerful Mughal ruler. जो ईस्ट इंडिया कंपनी है या जो ब्रिटिश पीपल है वो किसके बाद है? हमारे मुगल के बाद। तो मुगल में जो औरंगजेब था वो लास्ट रूलर था और जो पावरफुल रूलर भी था, उसको हराकर ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया के अंदर आ गई। सेकंड है, हम देखते हैं East India Company comes east. East India Company जो थी कहाँ से आई हमारे कंट्री के अंदर? ईस्ट से। तो देखते हैं इसमें पहला point, in 1600 royal charter granted to East India Company granting the sole right to trade with the East. जब मुगल एम्पायर का यहाँ पर रूल था तो 1600 सेंचुरी में उन्होंने ब्रिटिश को क्या बोल दिया कि आप यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हो, मतलब आप यहाँ से बिजनेस कर सकते हो। सेकंड नंबर है East India Company bought goods at a cheap price and sold them at higher price in Europe. East India Company क्या करती थी, यहाँ से जो गुड्स हुआ करता था उसको कम पैसों में ले जाती थी और यूरोप में जाकर उसको ज़्यादा पैसों में बेचा करती थी, जिससे उसकी इकोनॉमिक कंडीशन काफ़ी अच्छी हो गई थी। थर्ड है हमारा cotton and silk produce in India had a big market in Europe. India के अंदर जो कॉटन और सिल्क प्रोड्यूस होता था उसका काफ़ी मार्केट करते थे यूरोप के पीपल। यूरोप में खासकर इंग्लैंड के जो पीपल थे वो यहाँ से कॉटन और सिल्क लेके जाकर यूरोप की कंट्रियों में ज़्यादा दामों में बेचते थे। फोर्थ है हमारा paper, cloves, cardamom, cinnamon were in great demand. जो पेपर है, क्लोथ से बने हुए जो चीज़ें हैं, कार्डमन है, सिनामन है, ये सारी चीज़ों की यूरोप में बहुत ज़्यादा डिमांड रहती थी और इसी की मार्केटिंग ईस्ट इंडिया कंपनी के या ब्रिटिश जो पीपल हैं वो करते थे। थर्ड पॉइंट है हमारा East India Company begins trade in Bengal. अब धीरे धीरे जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उन्होंने अपना बिजनेस जो है बंगाल में भी सेटअप कर लिया। तो देखते हैं number one, in 1651 the first English factory was set up on the bank of river Hooghly. सत्तर सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में जो ईस्ट इंडिया कंपनी है या ब्रिटिश पीपल जो है उन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री खोल ली और वो कहाँ पर खोली उन्होंने? वेस्ट बंगाल में हुगली नदी के किनारे पर। सेकेंड है हमारा Aurangzeb issue a farman granting the company the right to trade duty free.
अब औरंगज़ेब ने क्या करा इन लोगों को कि मार्केटिंग करने के लिए या बिजनेस करने के लिए यहाँ पर उनको ट्रेड ड्यूटी फ्री कर दी, मतलब आप यहाँ से फ्री में बिजनेस कर सकते हो, इस तरह का उनको रूल। थर्ड है the company tried to press for more concession and manipulate existing privilege. लेकिन कुछ जो रिस्ट्रिक्शन थे वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पर औरंगजेब ने लगा दिए थे, जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी काफ़ी नाराज़ थी और उसी के बाद उन्होंने क्या करा था, औरंगजेब को गद्दी से हटा दिया था दूसरे राजाओं के साथ मिलकर। वो हम देखेंगे आगे आगे जैसे ही चलते जाएंगे तो वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। अब फोर्थ पॉइंट है हमारा, how did trade lead to battles. अब ये जो बिजनेस था ये बैटल में कैसे बदल गया? वो तो बिजनेस कर रहे थे लेकिन ये बैटल में कैसे बदल गया? तो number one, after the death of Aurangzeb the Bengal Nawab asserted their power and autonomy. जब औरंगजेब की डेथ हो गई तो उसकी जो पावर थी बंगाल के नवाब ने अपने अंडर ले ली और वहाँ पर अपना किंगडम स्टेबलाइज कर दिया। सेकेंड है the Nawab of Bengal refuse to grant the company concession. जो औरंगजेब ने बोला था कि आप यहाँ पर मार्केटिंग कर सकते हो फ्री में, उसी का बंगाल के नवाब जो बन थे उन्होंने उसका अपोज किया, जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी दुखी थी और उसने उसके अगेंस्ट बार डिक्लेयर कर दिया। अब देखते हैं द बैटल ऑफ प्लासी को। तो इसमें हमारा पहला पॉइंट है, on twenty third June 1757 battle of Plassey was fought and was the first major victory of English in India. 23 जून को सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी, प्लासी की जो लड़ाई थी वो लड़ी गई और ये पहली लड़ाई थी जिसमें इंग्लिश जो या ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो बहुत बड़े तरीके से या प्रभावी तरीके से जीत गई थी। सेकेंड है Alivardi Khan died in 1756 and Siraj-ud-Daulah become the Nawab of Bengal. अब जो अलीवर्दी खान थे बंगाल के नवाब, उनकी सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में डेथ हो गई और फिर उसके बाद बंगाल की जो चेयर थी या किंगडम था उस पर सिराजुद्दौला को बिठा दिया गया। थर्ड पॉइंट है हमारा, in 1757 Robert Clive led the company army against Siraj-ud-Daulah at Plassey. और फिर उसके बाद जो रॉबर्ट, जो हमारे सिराजुद्दौला थे वो भी ईस्ट इंडिया कंपनी का अपोज करते थे, तो उसी को लेकर सत्रह सौ सत्तावन में रॉबर्ट क्लाइव ने की जो आर्मी थी उन्होंने battle of Plassey, second battle of Plassey को लड़ा और जो किसके अगेंस्ट था, सिराजुद्दौला के अगेंस्ट था। उसको लीड कौन कर रहे थे ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से, तो रॉबर्ट क्लाइव। फोर्थ है Main reason for defeat of Nawab was that the force led by Mir Jafar, one of the Siraj-ud-Daulah commander, never fought the battle. और ये बैटल जो थे सिराजुद्दौला हार गए और इसका हारने का जो मेन रीजन है वो ये है कि जो उसके कमांडर थे मीर जाफ़र, उन्होंने इससे पहले कभी फाइट नहीं लड़ी थी। और एक और भी रीजन है कि जो मीर जाफ़र थे उन्होंने ब्रिटिश के साथ पार्टनरशिप कर ली थी, जिसके लिए ब्रिटिश ने बोला था कि आप हमारी तरफ से लड़े तो हम आपको बंगाल का नवाब बना देंगे। फिफ्थ पॉइंट है हमारा, Mir Jafar was promised by Clive to made Nawab after cruising Siraj-ud-Daulah. यही चीज़ अभी बता रहा था मैं कि जो मीर जाफ़र है उसको प्रॉमिस दे दिया था बंगाल, जो रॉबर्ट क्लाइव है कि सिराजुद्दौला को हराने के बाद आपको बंगाल का नवाब बना दिया जाएगा। तो एक बैट ये बहुत बड़ा रीजन था एक सिराजुद्दौला की हार का। अब हम देखते हैं आगे द बैटल ऑफ बक्सर को। तो पहला पॉइंट है हमारा, after the defeat at Plassey Siraj-ud-Daulah was ascent and Mir Jafar was made the Nawab. जैसे ही प्लासी की लड़ाई खत्म हुई और उसमें सिराजुद्दौला हार गए तो रॉबर्ट क्लाइव ने मीर जाफ़र को बंगाल का नवाब बना दिया। सेकेंड है, Mir Jafar was just a puppet in the hands of Britisher. और जो मीर जाफ़र थे वो एक कठपुतली की तरह थे, जो ब्रिटिश जैसा कहते थे वो वैसा ही करते थे। थर्ड पॉइंट है हमारा, in 1764 the battle of Buxar was fought between Britisher and Mir Qasim. अब देखो जरा, मीर जाफ़र के बाद और भी एक आया फाइटर जो था मीर कासिम, उसने सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बैटल ऑफ बक्सर को लड़ा, किसके साथ? ब्रिटिश के साथ। फोर्थ है हमारा इसी में, in sixteen sixty, seventeen sixty five Mir Jafar died. और फिर सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में जो मीर जाफ़र था वो मारा गया। फोर्थ फिफ्थ पॉइंट है हमारा, in 1765 the Mughal emperor appointed the company as Diwan of the provinces of Bengal. Fifth, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्या करा मुगल एम्पायर जो था उन्होंने दीवान बना दिया अलग अलग प्रोविंस के, जो किसके नीचे काम करेंगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी के। आगे हम देखते हैं कंपनी ऑफिशियल बिकम नबूब्स। अब जो कंपनी के जो पीपल थे वो किस तरह से नवाब की पोजीशन पर आए, तो number one, in 1764 Robert Clive was appointed governor of Bengal. 1764 में जैसे बैटल ऑफ बक्सर हुआ और उसमें ब्रिटिश जीत गई तो रॉबर्ट क्लाइव को क्या बना दिया, बंगाल का गवर्नर बना दिया। सेकंड पॉइंट है Nabobs and anglicized version of Indian word Nawab. जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उनके जो हेड हुआ करते थे उनको नबूब्स बोलते थे वो, जो कि जिसका इंडिया में मतलब होता है नवाब।
अब हम बात कर लेते हैं कंपनी रूल एक्सपेंड। धीरे धीरे कंपनी का जो किंगडम था वो किस तरह से बढ़ा, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं आगे। नंबर वन है the process of annexation of Indian state by the East India Company from 1757 to 1857 brought forth some key aspects like the company rarely launched a direct military attack on us unknown territory. अब जरा देखो कंपनी का जो एक्सपेंड का जो तौर तरीका था या उनका किंगडम बढ़ने का जो मेन रीजन था वो ये था कि कंपनी के जो मिलिट्री थी वो किसी भी टेरिटरी पर कभी भी अटैक कर देती थी और कोई भी कभी भी इंफॉर्मेशन नहीं देती थी। वो विथआउट इंफॉर्मेशन दूसरी टेरिटरी पर अटैक कर देती थी और जिससे वो एरिया अपना बढ़ा लेते थे। सेकंड पॉइंट है, after battle of Buxar the company appointed resident in Indian state. जैसे बैटल ऑफ बक्सर हुआ उसके बाद कंपनी ने अपने रेसिडेंट अलग अलग स्टेट्स बना दिए जिसमें उन्होंने अपने हेड नियुक्त कर दिए थे। थर्ड पॉइंट है हमारा, the company force the state into subsidiary alliance. और जो कंपनी थी वो दूसरे जो स्टेट हुआ करते थे उनसे सब्सिडरी अलायंस के लिए फोर्स करती थी। अब एक हमारा नया वर्ड आया है सब्सिडरी अलायंस। तो सब्सिडरी अलायंस का मतलब ये होता है कि जो दूसरा स्टेट है या दूसरी टेरिटरी है जिसमें एक अलग ही नवाब है उसको वो परेशान करते थे, ऐसा करते थे कि उनसे बोलते थे वो कि आप हमारी टेरिटरी या हमारे किंगडम में शामिल हो जाओ, नहीं तो हम आपके ऊपर अटैक कर देंगे। तो ये एक रीज़न था। दूसरे जो छोटे-छोटे राजा होते थे वो भी इनके साथ मिक्स हो जाते थे और फिर इनका एरिया बढ़ जाता था। फोर्थ पॉइंट है हमारा, the Nawab of Awadh and the Nizam of Hyderabad were forced to cede territories and accept the subsidiary alliance. और इसमें जो नवाब थे अवध के और निज़ाम जो थे हैदराबाद के, उनको भी काफ़ी फोर्स किया गया कि आपको भी हमारी टेरिटरी में पार्टिसिपेट करना है या आपको भी जो हमारी सब्सिडरी अलायंस पॉलिसी है उसमें पार्टिसिपेट करना होगा। और उनको मजबूरी में ये सारी चीज़ें करनी पड़ी, नहीं तो वो मिलिट्री से उसके ऊपर अटैक कर पा देते। अब हमारा आगे आता है Tipu Sultan the tiger of Mysore. अब इसी चैप्टर में हमें टीपू सुल्तान के बारे में भी थोड़ा दिया है तो उसको हम देख लेते हैं। पहला पॉइंट है इसमें हमारा, Tipu Sultan was the son of Hyder Ali ruler of Mysore. जो टीपू सुल्तान थे वो हैदर अली के सन थे और जो कि कहाँ के रूलर थे, मैसूर के। सेकंड पॉइंट है हमारा, Tipu Sultan ruled Mysore from 1782 to 1799। और टीपू सुल्तान ने मैसूर पर सत्रह सौ बयासी से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे तक रूल किया था।
थर्ड पॉइंट है हमारा four war were fought between Britisher and Mysore and were known as the Anglo Mysore war. लगभग चार बार लड़ाई हुई ब्रिटिश और जो टीपू सुल्तान है उसके बीच में, इसीलिए इसको बोलते हैं एंग्लो मैसूर वार। और ये कौन से कौन से टाइम पीरियड में हुई तो वो देख लेते हैं। सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर में हुई, फिर उसके बाद 1782 1784 में, फिर उसके बाद 1790 टू 1792 और लास्ट जिसमें टीपू सुल्तान की डेथ हो गई वो थी 1799। फोर्थ पॉइंट है हमारा in 1799 the Britisher won the battle of Srirangapatnam against Mysore. और जो सत्रह सौ निन्यानवे की जो फाइट थी वो ब्रिटिश ने जीत ली, जो कि श्रीरंगपट्टनम में हुई थी। फिफ्थ पॉइंट है हमारा Tipu Sultan was killed defending his capital Srirangapatnam. और टीपू सुल्तान की सत्रह सौ निन्यानवे में ही डेथ हो गई और वो अपनी जो कैपिटल थी श्रीरंगपट्टनम उसको बचाने में उनकी डेथ हो गई। तो ये था हमारा चैप्टर सेकंड, जो कि था हमारा फ्रॉम ट्रेड टू टेरिटरी, कैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर बिजनेस करने आई और धीरे धीरे उन्होंने अपनी यहाँ पर टेरिटरी बना ली। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में, जिसमें हम करेंगे चैप्टर नंबर थर्ड। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, comment करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।